जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, आप सबके दिमाग में एक बात चल रही थी कि आंसर की कब आएगी, रिजल्ट कब आएगा। तो इंतजार था मणिपुर के जो एग्जाम कैंसिल हुआ था बेटा, उसके री एग्जाम की डेट का। अब री एग्जाम की डेट आ गई और ये री एग्जाम तीन से पाँच जून के बीच में हो रहा है। कुल आठ सिटी में हो रहा है, अजीवल, कोहिमा, शिलांग, गुवाहाटी, कोलकाता, दिल्ली, बेंगलुरु और इम्फाल में। तो ये अब डेट आ गई और यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, ये NTA की नोटिस है। ये पूरा डिटेल यहाँ पे दिया है और ये आपको टेलीग्राम में पड़ जाएगा। अब बच्चों, पिछली बार अगर हम लोग 2022 की बात करें तो 17 जुलाई को पेपर हुआ था और आंसर की आई थी इकतीस अगस्त को, 45 दिन बाद। तो आपको ये लग रहा होगा कि ये आंसर की भी 45 दिन बाद आएगी। नहीं बच्चों, हमको लगता है कि ये आंसर की आपकी 10 जून के अंदर अंदर आ जानी चाहिए और रिजल्ट भी आपका बहुत जल्दी डिक्लेयर हो जाएगा 20-25 जून तक, क्योंकि सरकार ये चाहती है कि जल्दी से सेशन को स्टार्ट कर दिया जाए। तो बहुत अच्छी बात है। हमें लग रहा था आपके दिमाग में ये बात चल रही होगी क्या फिर आंसर की 45 दिन बाद आएगी, ऐसा नहीं बच्चों, जल्दी आएगी। दूसरी बात है, वो सारे बच्चे जो जिस किसी वजह से जिनके नंबर थोड़े कम आए वो परेशान ना हो। और जो NewLight की टेस्ट सीरीज है बिल्कुल सिमिलर होती है नीट के, आप चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं और आपके लिए बहुत सारी चीजें इस चैनल पे होती हैं, उसको आप देख सकते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, परेशान नहीं होना है जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, नंबर कम आए, और जिनका नंबर ठीक आया, जिनको कॉलेज मिलने वाला है, वो इस वीडियो में GOOGLE FORM होगा, जरूर अपने स्कोर लिख दें ताकि काउंसलिंग में आपकी हेल्प की जा सके। सुपर रैंकर बैच स्टार्ट हो गया बच्चों, दो तारीख से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। कुछ बच्चे आ गए थे, उनकी क्लासेस स्टार्ट हो गई। तो ऐसे सारे बच्चे जिनके नंबर 500 के ऊपर है वो बिल्कुल परेशान ना हो। और सुपर रैंकर बैच में कम से कम 100 टेस्ट कराएंगे पूरा। आपका सिर्फ एक ही दवा है कि आप टेस्ट दीजिए, जो गलती है उसको एनालाइज करिए और फिर हम लोग आपको आगे गाइड करते रहें। आपका जोश बना रहे, आपका जोश मेंटेन रहे और बहुत जल्दी मई आ जाएगी, इसलिए आराम मत करिएगा, जुट जाइए, जुट जाइए, जुट जाइए। क्या यार, अब तो तुमको पता ही ना, सब कुछ एनसीईआरटी से आता है, एक साथ बार साथ में जुड़ो, सब कुछ सही हो जाएगा। थैंक यू सो मच बच्चों। तो जो आंसर की का वेट कर रहे हैं, मैंने आपको डेट बता दी, उनके और एक दो सवाल सही हो जाए और उनका स्कोर बढ़ जाए, और जो बच्चे किसी वजह से रह गए वो तैयारी शुरू कर दे। इसी आशा और विश्वास के साथ बच्चों अपनी वाणी को विराम देते हैं। पॉजिटिव बने रहिए, लगे रहिए बच्चों। जीवन एक संघर्ष है, ठीक है ना। संघर्ष में ऊपर नीचे होता रहता है, उससे परेशान नहीं होना है। थैंक यू बच्चों, जय हिंद, जय भारत।